नमस्कार दोस्तों, इनकी एज 40 इयर्स प्लस थ्री मंथ की हो चुकी है। इनके दो सवाल है। पैसा ये भरपूर कमाते हैं, टर्नओवर भरपूर है, दिन का साठ हज़ार के आसपास का टर्नओवर है, पर पैसा बचता नहीं है। सेकंड चीज, शादी। अभी तक इनके जीवन में सहनाई नहीं बजी है, तो क्या चांस है? मुझे एक जगह पर जरूर लग रहा है चांस, मैं वो लाइन दिखाने की कोशिश करूंगा। हाँ, इनको मौके भरपूर थे, ऐसा क्यों हुआ इनके जीवन में, ये मेरे लिए भी आश्चर्य का सब्जेक्ट है। और ये सेकंड केस है ऐसा जिनका जुपिटर माउंट अच्छा होने के बावजूद भी इस तरह की तकलीफों का सामना करते हैं और मौके भी इनको मिले हुए हैं, ऐसा नहीं है कि लाइनें नहीं थी। तो ये दो मैटर इनके जीवन में बड़े हैं। मैं एक एक करके सारी चीज़ों को आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। जब किसी व्यक्ति के हाथ में ये दो उंगलियां थोड़ी सी भी बड़ी हो तो ऐसे लोग जो समय पर निर्णय लेना होता वो ले नहीं पाते और उसके बाद पछतावा होता है कि मैंने ये कार्य किया होता तो अच्छा होता था। ये पूरा पाम स्क्वायरिश है। काफ़ी मेहनती होते हैं ऐसे लोग और मेहनत करके अपने जीवन को सफल बनाते हैं। फर्स्ट फैलेंज भी अच्छा है तो कार्य के प्रति जीत भी अच्छी खासी होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, जहाँ लॉजिक की जरूरत है वहाँ लॉजिक यूज़ किया, जहाँ चुप रहने की जरूरत है वहाँ चुप रहे। और मांसल भी है अंगूठा, तो अपने हितों की रक्षा करने वाला व्यक्ति भी होता है। फर्स्ट उंगली जब आपकी बैंड होती है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना भी अच्छी मात्रा में पाई जाती है। सबसे बड़ी खासियत देखिए सूर्य की उंगली, ये जितनी बड़ी आपकी उतने आप हिम्मती, और कैसा भी जीवन चले जीवन का आनंद जरूर लेता व्यक्ति। अच्छा समय चलता हो बुरा चलता हो जीवन का आनंद जरूर लेता है। और हिम्मती भी उतना, जेब में पचास हजार और पचास लाख की रिस्क लेनी हो तो बहुत आसानी से लेते हैं। छोटी उंगली का फर्स्ट सिरा भी टिल्ट हो रहा है तो पैसा कमाने की ललक भी अच्छी खासी पाई जाती है। और ये देखिए, ये उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है सूर्य के उंगली के। तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट और अकाउंट, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। अब इनके इंक लगे हुए पाम पर चलते हैं। बुध पर्वत अपने आप में उभार है, इस तरह का बुध पर्वत, प्लस यहाँ पर एपेक्स साइन भी है, तो ये बुध की शक्ति को और बढ़ाती है। और यहाँ पर देखिए ट्रायंगल भी है। ये जब ट्रायंगल होता है तो ऐसे लोग इनोवेटिव होते हैं, नए तरीके से सोच के आपके सामने लाते। इन्होंने बहुत कम मेहनत में फोटोग्राफी की है और जैसा चाहिए वैसा रिजल्ट दिया कम समय में।
हो सकता है ये कारण ट्रायंगल का हो। इनोवेटिव होते हैं, हर चीज को नए रूप से सोचकर सामने पेश करेंगे ये। और कंटिन्यू चलने वाली लाइनें भी है। व्यक्ति सुंदर भी होता है, बुध पर्वत अब बहुत ज़्यादा अच्छा है, वाणी अच्छी होती है, मीठी होती है शहद की तरह, बिजनेस सेंस भी पावरफुल रहता है। इनकी शादी हुई नहीं है, पर इनको भविष्य में जो भी पत्नी मिलेगी वो डोमिनेटेड माइंड तो मिलेगी, क्योंकि ये काफ़ी घुमाव ले रही है, डोमिनेटेड स्वभाव की मिलेगी। और यहाँ पर स्क्वायर साइन बनती होगी तो ऐसे लोगों की रक्षा करने वाला कोई ना कोई व्यक्ति मिल जाता है जीवन में, कोई भी प्रॉब्लम आया तो। ये जब लाइन होती है तो व्यक्ति को बहुत हार्ड वर्क करना पड़ता है। और एक और वस्तु है, जब ये यहाँ पर टच करती है तो ऐसे लोगों को जीवन में अंतर्ज्ञातीय विवाह होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। यश साइन भी भरपूर है तो जीवन में यश भी भरपूर प्राप्त होगा। और ये लाइन अगर टच करती होगी तो प्रेम, prem vivah होने के भी चांसेस है, लव मैरिज। यहाँ पर विद्या रेखा भी है तो व्यक्ति को बेसिक नॉलेज अच्छा खासा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण उन्नति भी करता है और लोग इनको पूछ पूछ कर भी काम करते हैं। अब मैं इनके साइनों को दिखाने की कोशिश करता हूँ। एक यहाँ पर है, एक यहाँ पर है, एक काफ़ी सुंदर यहाँ पर है साइन और एक यहाँ पर भी है। तो इतनी साइनें यहाँ पर है और भी है। ये देखिए, एक यहाँ पर भी है। इसी वजह से इनके जीवन में बिजनेस अच्छा है, पर धन रेखा अच्छी ना होने के कारण कहीं ना कहीं पैसा बच नहीं रहा है। एक और बढ़िया साइन है इनके हाथ में, वो देखिए यहाँ पर।
कितनी सुंदर साइन है। और एक यहाँ पर भी है। पूरा एक्वेरियम है इनके हाथ में। शनि पर्वत पर कंटिन्यू चलने वाली ये जब लाइनें होती है तो ये भी एक तरह की फेट लाइन ही है। चार लाभ देती है। ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है। अब इनकी शादी नहीं हुई है अभी तक, पर ये लाभ देने के चांसेस है। जो भी कार्य करेंगे बड़े स्तर का करेंगे, ये कर भी रहे। पॉलिटिकल लाभ और सरकारी लाभ, तो कई लोगों को चारों लाभ प्राप्त होते हैं, किसी को तीन, किसी को दो और किसी को एक। ये जब fork बनता है तो ऐसे लोग अपनी बातों को बहुत अच्छी तरह से समझा पाते हैं, तो ये भी इन खासियत है इनके हाथ में। शनि पर्वत एकदम फ्लैट है तो आलस क्या होता है पता ही नहीं होता। जुपिटर माउंट मेरे हिसाब से कोई कमजोरी दिख नहीं रही है मुझे। और ये सेकंड केस है मेरे जीवन में कि इतनी एज होने के बाद और कई बार मौके भी आए, तो ये भी एक आश्चर्य का सब्जेक्ट है कि इतना अच्छा जुपिटर माउंट होने के बावजूद ये क्यों कंडीशन। ये जब लाइन होती है व्यक्ति के हाथ में तो कहीं ना कहीं हो सकता है ये जिस घर में रहते हो इनको मेरे हिसाब से वास्तु का सहारा लेना चाहिए। इन इनसे एक और जानकारी मिली है, इनके भाइयों की भी सगाई शादी नहीं हुई है, ऐसा थोड़ा सा मुझे आभास हो रहा है, इन्होंने ऐसा भी कुछ कहा है। तो कोई ना कोई हो सकता है घर में कोई कोना ऐसा हो जहां पर जुपिटर माउंट का कोना खराब हो, ऐसा भी हो सकता है। मुझे नॉलेज नहीं है, पर एक मैं एक अब मेरी फीलिंग आ रही है कि इस तरह से पॉसिबल है। अब ये लाइन व्यक्ति को कंटिन्यू प्रोग्रेस देती है और ख़राब समय भी आए, एक बहुत ज़्यादा नुकसान जाने वाला समय आएगा इनके जीवन में, तो उस समय नाम खराब नहीं होता। यानी किसी मित्र को भी बोलेंगे या किसी को बताएंगे तो वो भरोसा नहीं करता, इसके साथ क्या हो सकता है, ये झूठ बोल रहा है, अपने तक ही रखता है व्यक्ति। तो ये भी एक खासियत होती है।
एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये व्यक्ति को मल्टीपल इनकम के सोर्स देती है। palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान जाता है। नई नई धार्मिकता और सेवा भाव, ये सारी चारों चीज़ें, मल्टीपल इनकम, palmistry, एस्ट्रोलॉजी, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में ध्यान, सेवा भावी और धार्मिकता, ये चार चीज़ें देती है। अंदरूनी मंगल भी काफ़ी उत्तम है, तो ऐसे लोगों की शारीरिक ऊर्जा काफ़ी उत्तम रहती है। और मंगल रेखा पर स्टार भी है। ये जब स्टार होता है तो व्यक्ति फास्ट काम करता है। ये एकर्स में ज़मीन का फायदा नहीं देती, पर बहुत फास्ट काम करने वाले लोग होते हैं। इनकी चाल भी तेज होती है, ये स्पीड में काम करेंगे, ये सारी वस्तुएँ होती हैं। मंगल अति उत्तम, तो जब किसी से मिलेंगे, एनर्जी के साथ मिलेंगे, सामने वाला कंफर्टेबल फील करता है। और संकट के समय व्यक्ति अपने लेवल पर संकट का सामना करता है। चंद्र पर्वत भी अच्छा है, तो कभी ना कभी विदेश घूमने का अवसर भी मिलेगा इनको। पानी अच्छा लगेगा, दूध से बनी वस्तु अच्छी लगती, निर्णय शक्ति अच्छी होती, नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। और जिनकी फेट लाइन चंद्र पर्वत से जाती है, ऐसे लोगों को लोगों का सहयोग भी बहुत अच्छा मिलता है, ये भी देखा गया है। लोग हेल्पिंग होते हैं। यहाँ पर fork भी है, ये व्यक्ति को यात्राएँ भरपूर करवाएगा। ये फिश साइन नहीं है, ये लाइन इस तरह से जा रही है, तो ये फिश साइन नहीं है, ये केवल fork है। और ये इतनी लाइन भी व्यक्ति को हाजमे का प्रॉब्लम देने में सक्षम है। शुक्र पर्वत अति उत्तम, अच्छे कपड़े पहनना, अच्छी तरह रहना, ये इनमें खासियत होती है। गर्मी पसंद ना आना। अब इनकी हृदय रेखा पर चले तो हृदय रेखा पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही है, तो ऐसे लोग भरोसे लायक इंसान होते हैं। किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएंगे। देवदूत टाइप की पर्सनालिटी होती है, सबका भला करना, ये इनकी खासियत होती है। लोग इनकी भावनाओं का फ़ायदा भी उठाते, ये भी देखा गया है। और ये लाइनें माँ बाप की सेवा करने वालों के हाथ में रहती है। और ये लाइनें व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। माइंड लाइन भी अति उत्तम है, देखिए पूरी जुपिटर से स्टार्ट होकर सीधी आगे बढ़ रही है और कहीं पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं, और काफ़ी बड़ी है। तो जब इतनी बड़ी माइंड लाइन हो तो ऐसे लोगों की निरीक्षण शक्ति बहुत पावरफुल होती है। कोई व्यक्ति कैसी पहन रखा है, कैसा बूट पहन कर आया है या कैसा पहनावा पहन कर आया है, अगर वो पर्स भी खोलेगा तो पर्स पर भी ध्यान चला जाएगा, ये कौन सी पर्स होगी।
यानी छोटी छोटी बातों का निरीक्षण करना। नोट भी कितना पुराना बंडल लेकर आया है, बीवी के हाथ की नोट होगी या खुद की है, कितनी फोल्ड की हुई है, यानी 1760 निरीक्षण चलते रहते हैं इनके। ये लोगों को बताते नहीं, पर जाने अनजाने में निरीक्षण चलते हैं। इस तरह की माइंड लाइन हो। हाथ थोड़ी सी मुड़ गई है, नहीं तो मैं कहता कि स्ट्रेट खड़े रहने में भी तकलीफ आती है। दस मिनट बिना चले व्यक्ति खड़ा रहता है तो कमर का दर्द होता है, या बिना सपोर्ट के बैठे तो कमर का दर्द होता है, और जैसे ही चलने मिल गया या सपोर्ट मिल गया तो दर्द गायब हो जाता। ऐसे लोगों को ज्ञान लेने की आदत होती है, बिना ज्ञान लिए नींद नहीं आती, और दो दिन ज्ञान लेने ना मिले तो एडिक्शन जैसी हालत होती है, ड्रग एडिक्ट की तरह गुस्सा आ जाता है। फिर ज्ञान लेने मिल गया, वापस गुस्सा उतर जाएगा। तो काफ़ी अच्छी माइंड लाइन है। हाँ, थोड़ी सी डिस्टर्ब थी यहाँ तक, एज 31 32 तक डिस्टर्ब थी, उसके बाद तो काफ़ी अच्छी माइंड लाइन बन गई है। अब इनकी जीवन रेखा पर चलते हैं। एज लगभग 24 के आसपास या एक आध साल प्लस माइनस, यहाँ पर कोई ना कोई बदलाव आया होगा इनके जीवन में। या तो घर बदला होगा, या देश बदला होगा, या शहर बदला होगा। तीन में से कोई ना कोई एक वस्तु हुई होगी। और जिस व्यक्ति के हाथ में जीवन रेखा मुझे यहाँ तक दिख रही है, जिस पीरियड में जीवन रेखा नहीं होती वो संघर्ष वाला पीरियड भी होता है। ये केवल माइंड लाइन की लाइन दिख रही है मुझे, और ये यहाँ पर जीवन रेखा दिख रही है, और जैसे ही जीवन रेखा स्टार्ट होती है वापस नॉर्मल जीवन हो जाता है। यहाँ तक जीवन रेखा दिख रही है, उसके बाद ये पार्ट खाली है। उसके बाद यहाँ पर कोई ना कोई रिलेशन आया होगा, या तो ये राहु रेखा होगी एज 26 के आसपास। उसके बाद एक रेखा ने काटा 29 के आसपास। अगर ये टच करती है तो रिलेशन आता है, नहीं तो ये राहु रेखा का कार्य किया होगा। सेम 32 में भी ऐसी कंडीशन है। ये सारी चीज़ें हम इनका एक और क्लियर फोटो है उसमें भी देखने की कोशिश करेंगे। ये लाइन भी रिलेशन या राहु रेखा। उसके बाद 38 में ये रिलेशन लाइन है जो यहाँ पर स्टॉप हो रही है। अब यहाँ पर इनको अंतरजातीय लव हुआ, पर ये शादी नहीं कर पा रहे क्योंकि परिवार सपोर्ट नहीं कर रहा, अंतरजातीय लव है। तो थर्टी एट में रिलेशन आया, फोर्टी फोर में एक राहु रेखा काटेगी, और ये जो लाइन है फोर्टी सेवन वाली, ये मुझे लगता है ये मैरिज कराएगी, मेरे ज्ञान के अनुसार ये लग रही है। अब इनकी यहाँ तक हम आ चुके हैं, उसके बाद ऑफशूट भी है, वो बाद में उस सब्जेक्ट को लेते हैं। ये देखिए, ये रेखा काटते हुए दिख नहीं रही है, यहाँ ही स्टॉप हो रही है। तो यहाँ पर 26 में कोई रिलेशन आया ही होगा। फिर यहाँ पर भी ये रेखा भी टच करते हुए नहीं दिख रही है, तो ये राहु रेखा का खेल किया होगा। और ये रेखा टच करते हुए दिख रही है, तो यहाँ पर रिलेशन आया होगा इनके जीवन में। ये कंप्लीट रिलेशन लाइन है और यहाँ इनके जीवन में रिलेशन आया 38 में। फिर ये 44 की ये राहु लाइन है, ये डिस्टर्बेंस लाएगा और इसी पीरियड में एक बहुत बड़ा कट भी है, तो ये बहुत बड़ा आर्थिक नुकसान भी इनको जाने वाला है। मैं वो धन रेखा पर आऊँगा तब बताऊँगा, मैं कॉम्बिनेशन बताया। और ये लाइन मुझे शादी की दिख रही है, ये लाइन ये यहाँ तक चली और यहाँ पर भी ये जॉइंट ही है और ये ऐसे यहाँ पर टच कर रही है और ये एज 47 होगी। यहाँ पर इनके जीवन में सहनाई बजने के पूरे चांसेस मेरे ज्ञान के अनुसार लग रहे हैं। उसके बाद देखिए एक बहुत बड़ा ऑफशूट 48 के आसपास, और यहाँ पर नियर एंड डियरर की भी डेथ होगी। उसके बाद 52 के आसपास भी ऑफशूट है और नियर एंड डियरर की डेथ है। और उसके बाद ना कोई राहु रेखा है। अब यहाँ पर इतनी फोटोग्राफी साफ साफ नहीं है, मैं इस लाइन के बाद उसी फोटोग्राफ में चलता हूँ। ये हो गई यहाँ पर 52 के आसपास near and dear plus offshoot. फिर एक छोटी सी राहु रेखा आएगी 55 में, बहुत मामूली सी, और 59 में एक ऑफशूट भी है और कोई राहु रेखा वाहु रेखा कुछ भी नहीं है।
अब इनकी धन रेखा का कट देखें तो एक कट एज ट्वेंटी सेवन के आसपास दिख रहा है और इसी पीरियड में दो कट थे, इसको ट्वेंटी सिक्स भी गिन सकते हैं। एक कट छोटा सा कट थर्टी फाइव के आसपास है, एक बहुत बड़ा कट थर्टी एट के आसपास लगा इनको, और ये जो कट है फोर्टी थ्री फोर्टी फोर के आसपास ये आएगा। ये इनके जीवन का अच्छा खासा संपत्ति ले लेगा, अच्छी खासी सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा ये इन्होंने जो जमा किया होगा वो लेकर चली जाएगी। ये इतना बड़ा कट है और ये इन, ये इन्वेस्टमेंट की लाइन है। अब इनकी धन रेखा को देखते हैं, जो वर्तमान में इनको प्रॉब्लम चल रहा है। ये देखिए थर्टी सिक्स तक मुझे धन रेखा में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम शो नहीं हो रही है और यहाँ से ये धन रेखा इस पीरियड तक तो बहुत ही ख़राब है और ये थर्टी नाइन के आसपास या फोर्टी तक ही इसको आप गिन लो ना, यहाँ तक ही ख़राब है। ये पीरियड अति ख़राब, लगभग यहाँ तक ये रेखा ख़राब है। फिर यहाँ से बहुत ज़्यादा अच्छी तो नहीं हो रही है, पर ये कहीं ना कहीं अच्छी साइन होने के कारण बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। और यहाँ तक ये बहुत ज़्यादा मध्यम टाइप की ख़राब है और ये एज होगी लगभग फोर्टी फाइव या फोर्टी फोर तक। उसके बाद अति उत्तम धन रेखा, और यहाँ पर भी धन रेखा इनके बनी हुई है, जो बहुत साफ फोटो नहीं आया पर मेरे पास दूसरे फोटोग्राफ में मैं देख चुका हूँ। और बाकी की ये धन रेखाएं भी है। तो जीवन में बाद में प्रॉब्लम है ही नहीं, केवल यहाँ तक देखिए ये पूरी धन रेखा डिस्टर्ब है इस पीरियड तक। तो थर्टी सिक्स से लेकर forty plus minus one year पकड़ना, और ये मध्यम टाइप की इस पीरियड तक थोड़ा सा एक्सपेंस रहेगा, इतना नहीं, पर थ्रेड अच्छा है इसमें, और ये बहुत ज़्यादा पैसा लेकर जाएगी।
ये 43 के आसपास अच्छा खासा नुकसान इनको जाएगा। और यहाँ से फिर बरकत जो चालू होगी, ट्रिमेंडस बरकत चालू होगी। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे। और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।